Mangala Vidya Mandir के सभी छात्रों को अपनी हिंदी की शिक्षिका शालिनी का नमस्कार। मैं आशा करती हूँ कि आप सब स्वस्थ होंगे और खुश होंगे। तो बच्चों, आइए हम आज पढ़ेंगे अपना दूसरा पाठ, यानी कि सेकंड लेसन, जिसका नाम है शेखीबाज मक्खी। बच्चों, आप सब भी मेरे साथ पाठ पेज नंबर सात खोल लीजिए, ओपन करके बैठिए और मेरे साथ साथ ये पाठ पढ़िए। तो बच्चों, शेखीबाज मक्खी का मतलब है, शेखीबाज मतलब जो बड़ी बड़ी बातें करता है, होता कुछ भी नहीं है पर बातें बहुत बड़ी बड़ी करता है, डींग हाँकता है, उसको बोलते हैं शेखीबाज, शेखी मारना। तो शेखीबाज मक्खी, मक्खी मीन्स फ्लाई। तो चलिए पढ़ते हैं। एक था जंगल, मीन्स जंगल मीन्स फॉरेस्ट। उस जंगल में एक शेर भोजन करके आराम कर रहा था। तो फॉरेस्ट में जो एक शेर था, लायन था, वो खाना खा के मीन्स अपना लंच करके आराम कर रहा था। इतने में एक मक्खी उड़ती उड़ती वहाँ आ पहुँची और इतने में एक जो फ्लाई थी वो फ्लाई कर फ्लाइंग करती करती उड़ती हुई वहाँ पे आ गई। शेर ने दो तीन दिनों से स्नान नहीं किया था। जो शेर है उसने टू थ्री डेज से बात नहीं लिया था, स्नान नहीं किया था। इसीलिए मक्खी शेर के कान के एकदम पास भिन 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 कर करने लगी और इसीलिए जो मक्खी थी वो शेर के कान मतलब ईयर के पास आके भिन भिन भिन, जैसे कि मक्खी आवाज़ निकालती है, बच्चों आपने भी सुना होगा, तो भिन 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 करने लगी। शेर को बहुत मुश्किल से नींद आई थी, शेर को बहुत डिफ़िकल्टी से नींद आई थी। उसने पंजा उठाया, उसने अपना पाँव उठाया मारने के लिए मक्खी को, लेकिन फिर से शेर के कान जो मक्खी थी वो उड़ गई, मक्खी उड़ गई, लेकिन फिर से शेर शेर के कान के पास भिन भिन शुरू हो गई और अब शेर को गुस्सा आया, तो शेर गॉट एंग्री। हाँ, तो वह धाड़ा, उसने रोर किया, अरे मक्खी दूर हट। उसने कहा अरे मक्खी दूर हट, स्टे अवे, वरना तुझे अभी जान से मार डालूँगा, नहीं तो तुझे जान से मार दूँगा, मार डालूँगा means I will kill you. तो मक्खी ने धीरे से कहा, छी छी, जंगल के राजा के मुँह से ऐसी भाषा कहीं शोभा देती है कि छी छी, क्या जंगल के राजा के मुँह से, जो रंग जंगल का राजा होता है, यू आर द किंग, आपके मुँह से ऐसी जो भाषा है, बात है, क्या वो शोभा देती है? क्या ये अच्छा लगता है कि आप इस तरह से बात कर रहे हो? इट डजेंट लुक नाइस, उसका मतलब ये था। तो बच्चों नेक्स्ट पेज, शेर को गुस्सा बढ़ गया, शेर का जो गुस्सा था वो बढ़ गया, उसको और गुस्सा आ गया। उसने कहा, एक तो मुझे सोने नहीं देती है, ऊपर से मेरे सामने जवाब भी देती है कि एक तो मुझे सोने भी नहीं दे रही है और ऊपर से जवाब दे रही है और मुझे रिटेलिएट कर रही है। चुप हो जा वरना अभी, उसने गुस्से में कहा कि चुप हो जा वरना अभी। मक्खी बोली, वरना क्या कर लोगे? हाँ, तो मक्खी ने भी आगे से क्या बोला, क्या कर लोगे वरना, मैं क्या तुमसे डर जाऊँगी, क्या मैं तुमसे डरती हूँ? उसने मक्खी ने बोला, क्या मैं तुमसे डर जाऊँगी, मैं तो तुमसे भी लड़ सकती हूँ। उसने कहा मैं तो तुमसे भी लड़ सकती हूँ, I can fight with you also.
हिम्मत हो तो आ जाओ। मक्खी ने क्या बोला, अगर तुम में हिम्मत है तो आ जाओ, गट्स हैं तो आओ, come on fight with me. तो बच्चों नेक्स्ट पेज। शेर आग बबूला हो, हो उठा। आग बबूला मतलब बहुत गुस्सा आ गया उसको, he was on boiling point. तो उसने कान के पास, उसने कान के पास पंजा मारा। शेर ने क्या किया, क्योंकि वो उसके मक्खी जो थी बच्चों, वो उसके कान के पास आके भिन भिन करके बोल रही थी, तो शेर ने कान के पास पंजा मारा, पंजा मारा मक्खी को पकड़ने के लिए या मारने के लिए। मक्खी तो उड़ गई पर कान जरा छिल गया। मक्खी तो उड़ गई बच्चों, पर जो शेर ने क्या किया, अपना ही कान जो था वो छील लिया, मीन्स उसके कान पे स्क्रैच आ गया शेर के। मक्खी उड़कर शेर की नाक पर बैठी तो उसने मक्खी को फिर पंजा मारा। मक्खी ने क्या किया, मक्खी भी बहुत शरारती थी, नोटी थी आप बच्चों की तरह, तो वो उड़कर फ्लाई करके शेर की नोज पर, नाक पर बैठ गई। तो शेर ने क्या किया, मक्खी को फिर से पंजा मारा, मक्खी उड़ गई, मक्खी तो फिर से उड़ गई। अब की बार शेर की नाक छिल गई। तो इस बार क्या हुआ, जो शेर की जो नोज थी, नाक थी, वो भी छिल गई, वो भी स्क्रैच आ गया उस पर। तो मक्खी कभी शेर के माथे पर बैठती, माथा मीन्स फॉरहेड, कभी गाल पर, गाल मीन्स चीक्स, तो कभी गर्दन पर मीन्स नेक पर। शेर पंजा मारता जाता और खुद को घायल करता जाता। तो शेर क्या करता, जब भी वो जहाँ बैठती शेर पंजा मारता, अपना पाँव मारता वहाँ पे, और वो खुद को ही चोट पहुँचा लेता, खुद को ही हर्ट कर लेता, घायल करता जाता। मक्खी तो फट से उड़ जाती और जो मक्खी थी वो फट से उड़ जाती। अंत में शेर ऊब गया। ऊब गया मतलब बोर हो गया, थक गया, और थक गया मीन्स टायर्ड भी हो गया। वह बोला, मक्खी बहन अब मुझे छोड़ो, मैं हारा और तुम जीती, बस। तो इतने में वह बोला कि मक्खी बहन बस अब मुझे छोड़ दो, मीन्स लीव मी, मैं हार गया, मैं तो तुम्हारे आगे, तुम जीत गई हो, you won, और बस अब मेरा पीछा छोड़ो और जाओ। तो मक्खी घमंड में चूर होकर उड़ती उड़ती आगे बढ़ी। मक्खी में घमंड आ गया, उसमें बड़ा प्राउड आ गया बच्चों, हाँ, तो एटीट्यूड आया कि वाह देखो जी, मैंने तो शेर को भी ऐसे हरा दिया। तो वो उड़ती उड़ती आगे बढ़ी, उड़ती उड़ उड़ के आगे चली गई। सामने एक हाथी मिला उसको, मक्खी को क्या हुआ, सामने एक एलिफेंट मिला। मक्खी ने कहा, अरे हाथी मुझे प्रणाम कर, क्योंकि मक्खी में एकदम से सडनली बहुत घमंड आ गया ना बच्चों, प्राउड आ गया। तो उसने क्या कहा, मक्खी ने क्या क्या कहा, अरे हाथी मुझे प्रणाम कर, मुझे प्रणाम कर मीन्स मुझे विश कर, नमस्ते कर। हाँ, तो मैंने मैंने जंगल के राजा को, राजा शेर को हराया है, मैंने जंगल के राजा शेर को हरा दिया, उसको डिफीट कर दिया है, इसीलिए जंगल में अब मेरा राज चलेगा। हाँ, तो हाथी ने सोचा इस पागल मक्खी से बहस करने में समय कौन बर्बाद करे। हाथी ने क्या सोचा कि इस पागल मक्खी से बहस करना मीन्स आर्ग्यूमेंट करने में कौन अपने टाइम को वेस्ट करे।
हाथी ने सूंड ऊपर उठाकर मक्खी को प्रणाम किया और हाथी ने क्या किया, उसने भी अपनी सूंड को ऊपर उठाया और मक्खी को प्रणाम कर दिया। हाँ, न प्रणाम, नमस्ते कर दिया, विश कर दिया और आगे बढ़ गया। सामने से आ रही लोमड़ी ने यह सब देखा। इतने में बच्चों सामने से एक लोमड़ी आ रही थी। तो लोमड़ी, लोमड़ी मीन्स फॉक्स, उसने भी, उसने ये सब देख लिया। तो लोमड़ी मंद मंद मुस्कुराने लगी। जो लोमड़ी थी ना बच्चों, वो मंद मतलब मंद मतलब धीरे धीरे मुस्कुराने लगी, स्माइल करने लगी। इतने में मक्खी ने लोमड़ी से कहा, अरे ओ लोमड़ी, चल मुझे प्रणाम कर। और लोमड़ी, मक्खी ने लोमड़ी से भी कहा कि चल मुझे प्रणाम कर। मैंने जंगल के राजा शेर और विशालकाय हाथी को भी हरा दिया। कि मैंने जंगल के राजा शेर और जो विशालकाय इतना बड़ा ह्यूज बॉडी का जो एक प्राणी होता है हाथी, मैंने उसे भी हरा दिया। हाँ, तो नेक्स्ट पेज बच्चों। तो लोमड़ी ने उसे प्रणाम किया, लोमड़ी ने भी उसे प्रणाम कर दिया। अभी क्या करती लोमड़ी भी, फिर धीरे से बोली, जो लोमड़ी है वही धीरे से बोली, धन्य हो मक्खी रानी, धन्य हो। कि धन्य हो, धन्य मीन्स कि आप ग्रेट हो मक्खी रानी, आप तो ग्रेट हो, धन्य है आपका जीवन, आपकी जो लाइफ है वो भी धन्य है, ग्रेट है, और धन्य है आपके माता पिता और जो आपके पेरेंट्स हैं वो भी धन्य हैं। लेकिन मक्खी रानी, उधर वह मकड़ी दिखाई दे रही है ना, तो इतने मतलब लोमड़ी बोली कि लेकिन मक्खी रानी उधर वह, मतलब उधर देखो वह एक मकड़ी, मकड़ी बच्चों स्पाइडर, मकड़ी दिखाई दे रही है ना, वह आपको गाली दे रही थी, उसकी ज़रा खबर लो ना। क्योंकि बच्चों जो लोमड़ी होती है ना, जो फॉक्स होती है, है ना, ये हमेशा बहुत क्लेवर होती है, तो उसका दिमाग बहुत चलता है, she is very intelligent, very clever. तो उसने क्या सोचा, उसने सोचा मैं अभी मक्खी से बदला लूँगी, इसको फंसाती हूँ। तो इसलिए उसने उसको झूठ बोल दिया कि जरा उधर देखो, उधर एक स्पाइडर है ना मकड़ी, वो आपको गाली दे रही है, जरा उसकी खबर लो। उसकी खबर लो मीन्स उसको भी जाकर डांट दो। यह सुनकर मक्खी गुस्से से लाल हो उठी। और यह सुनकर जो मक्खी थी बच्चों, वो गुस्से से लाल हो उठी, उसको बहुत गुस्सा आया। मक्खी बोली, उस मकड़ी को, को तो मैं चुटकी बजाते ख़त्म कर दूंगी। मक, मकड़ी को मतलब मकड़ी जो स्पाइडर है उसको तो मैं चुटकी बजाकर ऐसे ही ख़त्म कर देती हूँ। यह कहते हुए मक्खी मकड़ी की तरफ झपटी। उसकी तरफ झपटी मीन्स उसके ऊपर बच्चों जैसे कि हम लोग कूदते हैं ना, जंप करते हैं कि मैं इसको मार दूंगी ऐसे करके। और मकड़ी के जाले में फंस गई। जैसे ही वो झपटी, उसने छलांग लगाई मक्खी ने या उड़ी, तो वो उस जो मकड़ी का जाला था, वेब था, जो स्पाइडर वेब होता है, वो उसमें फंस गई। आप देख सकते हो, आपको चित्र में भी दिख रहा होगा। तो मक्खी जाले से छूटने की ज्यों ज्यों कोशिश करती गई त्यों त्यों और भी अधिक फंसती गई। बच्चों, आपने कभी देखा होगा आपके घर में या घर के आसपास कहीं जब एक स्पाइडर का वेब, मकड़ी का जाला लगा होता होगा लगा होता है तो आपने भी, आपने कभी देखा होगा या कभी देखना कि अगर उसके अंदर कोई इंसेक्ट या मक्खी या कोई मच्छर कुछ भी फंस जाता है ना तो वो जितनी कोशिश करता है उस वेब में से, जाले में से छूटने की, उतना ही फंसता जाता है। तो मक्खी भी जाले से छूटने की जो जो कोशिश करती, ट्राई करती, त्यों त्यों और भी अधिक फंसती जाती और ज़्यादा उसमें स्टक होती जाती। अंत में वह थक गई और at at last she got tired और हार गई। ठीक है ना, वो वो हार भी गई। यह देखकर लोमड़ी मंद मंद मुस्कुराती हुई वहाँ से चली गई। और यह जब सब जो पूरा सीन था, जो दृश्य जब ये लोमड़ी ने देखा तो वो मंद मंद मुस्कुराती हुई, मतलब धीरे धीरे स्माइल करती हुई वहाँ से चलती बनी, वो चली गई लोमड़ी वहाँ से। तो बच्चों, इस कहानी से हमको क्या शिक्षा मिलती है? इस कहानी से हमको ये शिक्षा मिलती है कि हमको जो हम हैं, जो हम हैं ना, हमको वैसा ही लाइफ में रहना चाहिए। हम, हमें अपनी आ, अपनी जो हम एक हस्ती है हमारी, उससे कभी भी बढ़कर बात नहीं करनी चाहिए। हमेशा हमें हम्बल रहना चाहिए, हमें दबकर बात करनी चाहिए, हमें अपने आप से जो हम हैं उससे छोटे बनकर ही रहना चाहिए। कभी भी ज़्यादा बड़प्पन नहीं दिखाना चाहिए, अपने आप को ज़्यादा ओवर स्मार्ट, ओवर क्लेवर नहीं कभी दिखाना चाहिए। कभी नहीं कहना चाहिए कि मैं ये हूँ, मैं वो हूँ, मैं वो हूँ, क्योंकि बच्चों कभी नहीं पता होता कि लाइफ में, हमारे जीवन में कब हमसे बड़ा इंसान जो मेंटली, फिजिकली, है ना, दिमाग से हमसे और शरीर, शारीरिक तौर पे हमसे तेज हो, स्ट्रांग हो, और कब हमें कोई हरा दे। तो हमेशा हमें अपने आप में एक हम समझदार, होशियार, एक हम्बल इंसान, है ना, गंभीर इंसान बन के रहना चाहिए। ज़्यादा बड़ी बात नहीं करनी चाहिए, एक अच्छे इंसान बनना चाहिए। तो हमें इस कहानी से ये शिक्षा मिलती है। आप मेरी इस ऑडियो को कम से कम तीन चार बार सुनना, इस कहानी को समझना, इसको याद करना, इसके सारे अर्थों को समझना, ठीक है। फिर इसका जो अभ्यास कार्य है वो हम नेक्स्ट वीक यानी कि अगले हफ्ते करेंगे। तब तक के लिए स्टे सेफ, धन्यवाद।